स्रीज अप मेट्रिक स्पेस कе थर्ड वीडियो में आपका स्वागत है मैं इस वीडियो इसे सूडो मेट्रिक स्पेस की बारे में बताऊंगा। उसका कुछ एक्म्ठल बताऊंगा इस वीडियो के पहले मैं मेट्रिक स्पेस पर 2 विडियो ज pourquoi त्सक्रिप्स का हैं को कोहां से उसको देख सकते हैं या उपर आ रहे आई बटन को भी प्रेस करके मैट्टिक अस्पीस के प्लेलिस्ट में जा सकते हैं तो हाई फ्रेंड्स आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल मैं हूं सुनिल गुमार इस चैनल पर मैं मानेалист का ही वीडियो लेकर कर आता हूं अप येदी मेरे चैनल में पहली बार आयile या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब ने की हैं तो सबसे पहले सब्सक्राइब कर लिजिए और बेल आइकोन को भी आउन कर लिजिए ताके लेटेस्ट वीडियो का अपडेट मिलते रहे यदि यह वीडियो आपको पसंद आता है अपने फ्रेंट के साथ जरूर शेयर और कमेंट करके अपना फिडबाग आवस्चे दीजिएगा तो चलिए शुरू करते हैं इस वीडियो को मेरे चैनल के वीडियो देखने के लिए आप में ख्लासे को क्लिक करें में क्लासे को क्लिक करने के साथ वोमपेज पुल जाएगा अप प्लेलिस्ट में आपको डिफर से पहले हम लोग pseudo metric देखते हैं जिसको semi metric space भी कहते हैं कैसे define किया गया pseudo matrix जा समझोगे metric space की अगर बात करें metric की बात करें तो कैसे metric defined किया गया वो देखो metric क्या होता है एक non empty set लेते हैं हम लोग x जो non empty है और x cross x से r में एक function defined करते हैं d और यह function चार प्रोपर्टीज फोर प्रोपर्टीज को satisfy करना चाहिए सबसे पहला प्रोपर्टीज है कि d of x y greater than equal to zero second प्रोपर्टीज है d of x y equal to zero implies बोद साइड implies x equal to y और third condition था यहाँ पर d of x comma y is equal to d of y comma x और एक fourth प्रोपर्टीज था d of x comma y less than equal to d of x comma z plus d of z comma y अगर कोई function d जो x cross x से r में defined हो रहा है अगर यह चार condition को satisfy करेते हैं इसको हम लोग करते हैं metric अब इसी में से pseudo metric किसको करते हैं यह सभी condition जो है वो satisfy होगा first, third और fourth second condition थोड़ा change हो जाएगा अगर हम लोग second condition को change करते हैं यहाँ पर क्या है कि d of x y equal to zero both side implies x equal to y अगर इसको change करके यह कर दें कि d sorry यहाँ पर लिखेंगे x equal to y implies d of x y equal to zero अनि कि अगर x और y दोनों equal रहेगा तब d of x y zero होगा अगर d of x y equal to zero हो है तो x equal to y हो यह जरूरी नहीं है यहाँ पर both side implies था इसका मतलब था कि अगर यह 0 करते हैं तो x equal to y होगा और अगर x equal to y है तो यह भी 0 होगा लेकिन यहाँ पर इसको change कर दें है second condition को second condition को क्या करें है कि अगर दोनों equal होगा x और y दोनों इक्वल होगा उस समय इसका distance function जो है वो 0 के ब्राबर होगा आनि कि तुम ऐसा भी कह सकते हो इसको कि d of x x equal to 0 अगर दोनों equal है x equal to y मिन्स दोनों यहाँ पर equal है तो अगर दोनों equal होगा उस समय इस function का value 0 होगा लेकिन अगर यह function का value 0 है तो यह जरूरी नहीं है कि x equal to y हो ही यह जरूरी नहीं है लेकिन अगर यह दोनों equal है तो निस्द्रूप से 0 होगा तो यह second condition को change करके हम लोग अगर इसके बतले यह लिख दें तो जो metric बनेगा मतला यहाँ पर जो डी function जो defined हुआ है उस function सो हम लोग कहेंगे सुद्रू metric इस सिर्फ second condition को change किया जा रहा है बाकि first third और fourth जो है वो बिलकुल same है यहाँ पर अब देखो definition क्या है कि x भी यह non empty set let x y z belongs to capital x arbitrary कोई भी तीन मेंबर हम लोग ले लिए है let us define यह function d from x cross x to r satisfying following property d जो function है x cross x से r में define कर रहे हैं और यह 4 condition कौन कौन सा है यह देखो सबसे first condition तो है कि d of x, y greater than equal to 0 जो पहले भी था metric space में second condition देखो यहाँ change हुए है कि x equal to y implies d of x y equal to 0 बोद साइड यहाँ पर नहीं है बोद साइड implies नहीं है सिर्फ single side कि दोनों अगर equal रहेगा उस समय distance function जो है वो 0 के ब्राबर होगा ठीक है यह second condition यहाँ change हो गया और third condition वही है d of x y equal to d of y x जिसको symmetric काते हैं और d fourth condition भी वही है d of x y less than equal to d of x z plus d of z y जिसको triangle inequality काते हैं तो अगर d function x cross x से r में defined हो रहा है जो यह चार condition को satisfy करें then d is called the pseudo metric on x और the set x together with the pseudo metric d x और d को एक साथ हम लोग लिखेंगे तो it is called the pseudo metric space अब जरा ध्यान देना यहाँ पर इसको जरूर यह चीज़ याद रखोगे कि d of x, x equal to 0 होगा second condition यही बता रहा है कि x equal to y मतला हम लोग अगर x और y दोनों को equal कर दें उससे में इसका value 0 होगा एक एक जामपल से भी समझाएंगे अभी हम ठीक है अब जरा ध्यान देना अगर कोई metric space है तो क्या वह शूड़ो metric space होगा अगर कोई metric space है अगर यह metric space में तो यह condition follow कर रहा है यह 4 कंडिशन फॉलो कर रहा है तो क्या यह सूड़ो metric space होगा यह समझोगे तीन कंडिशन तो सेम है सिकेंड कंडिशन देखोगे सिकेंड कंडिशन उसका कहना है कि दोनों अगर x और y दोनों इक्वल होगा तो distance function का भालो जीरो होगा क्या यह बता रहा है कि x equal to अगर y है तो उससे में distance function का value जीरो है नकोई भी अगर metric space है तो उनिस्य तरफ से pseudometric होगा लेकिन अगर pseudo metric है तो क्या वह metric space होगा वह जरूरी नहीं है कि अगर pseudo metric है तो जरूरी नहीं है को metric space हो क्योंकि Pseudo metric है에 means क्या हुआ कि X equal to Y लिखा हुआ है तो उस समय D of x y equal to 0 होगा लेकिन अगर D P A X Y is equal to 0 है, तो यह तो नहीं कहा रहा है, तो यह नहीं कहा रहा है, तो यह नहीं कहा रहा है, और यहां तो दोनों मेर्टिक हैं, देखो यह pseudo स्टेंस फंक्शन अगर 0 रहे तो एक सिकोल टू यह तो नहीं कह रहा है सुडो में तो इसका मतलए अगर मैट्रिक है तो मैट्रिक असपेस हो यह जरूरी नहीं है लेकिन अगर इसमें कोई भी कन्फीजन है तो इस एक्जाम्पल से इस कुछन से पूरा के लिए हो जाएगा यहाँ पर देखो क्या है कि let r be the set of real numbers एक set of real numbers ले रहे है और so that the function d एक d function r cross r से r में defined हो रहा है और defined वा इस तरीके से defined हो रहा है कि d of x, y equal to mod of x square minus y square for all xy belongs to r इस तरीके से यह function defined किया गया है दिखाना है this is pseudo metric on r यह pseudo metric होगा which is not यह metric on r यह pseudo metric होगा लेकिन यह metric होगा यह जरूरी नहीं है यह आपर दिखाना है कि metric नहीं होगा यह pseudo metric होगा लेकिन यह metric नहीं होगा यह दिखाना है तो जिरा देखो सभी condition pseudo metric का satisfy कर रहा है या नहीं जरा समझोगा इसको सबसे पहले तो हम लोग लिख लेते हैं जो function दिया हुआ है कि given function is यहाँ पर function इस तरीके से defined किया गया है कि d of x, y is equal to mod of x square minus y square for all x, y belongs to r अब सबसे पहले हम लोग condition देखते हैं कि चार condition जो है वो satisfy करता है कि निसुडो मेट्रिक के लिए भी four conditions है तो first condition यह तो modulus है since x square minus y square यह modulus है यह always greater than equal to 0 होगा क्योंकि mod है mod तो हमेशा positive होता है for all x, y belongs to r implies इसी को यहाँ पर d function कहा गया d of x, y this is greater than equal to 0 for all x, y belongs to r तो first condition तो satisfy हो रहा है second condition यह कहता है कि हम लोग x और y दोनों अगर equal माल ले x equal to y माल ले तब क्या होना चाहिए d function का value 0 होना चाहिए तो x equal to y implies d of x, y equal to क्या होगा mod x square minus y square है यहाँ पर तो x और y दोनों equal है तो y के जगा भी हम लोग क्या लिख सकते हैं यहाँ पर x लिख सकते हैं तो यहाँ पर पहले ऐसे लिख हो कि let x equal to y x equal to y हम लोग माल लेते हैं अब अब हम लोग देखते हैं कि d function का value क्या होगा तो x और y जब दोनों equal है तो हम लोग x के जगे भी y लिख सकते हैं y square minus y square और इस दोनों का difference का value कितना आ जा रहा है जीरो तो x equal to y अगर मानते हैं तो d function का value 0 आ रहा है second condition भी satisfy हो रहा है third condition हम लोग अगर देखते हैं तो third condition है d of x comma y is equal to mod of x square minus y square यहाँ पर हम लोग मैनस common ले लेते हैं तो मानस common लेंगे y square minus x square हो जाएगा और यह मॉडलस का प्रूपर्टीज है कि मानस एक्स का मॉडलस is equal to क्या होता है एक्स का मॉडलस मानस हटा सकते हैं तो मानस यहाँ पर हटा देते हैं मॉड आफ y square minus x square और अगर x square minus y square रहे तो d of xy है यह y square minus x square अब यहाँ पर हम लोग जेड़ सक्वार को सब्ट्रक्ट भी करते हैं और जेड़ सक्वार को एड़ भी कर देते हैं मानस y square पहले से जो है वो रहने देते हैं तो जेड़ सक्वार सब्ट्रक्ट भी हैं कि एड़ सक्वार एड़ भी कर दिये हैं अब यह अच्वार का प्रुपर्डी जहीं के मॉड ओफ एकस वाई लेस्तन ऊकोलिटो मॉड एकस Poway मोड फ्लस मॉड्य दोनों में अगर मौड लगा देते हैं तो लेक्वार पर यहां पर यह दो चीशा का संभा है उस्का मॉड तो दोनों में अगर मॉड देर एंड़ मानस स्फट्र्वर में और यहां पर म always लगा देंगे मानस वाई सक्वार मेंभी एलस्थेन्ट हो जाए गए अब यह देखो इसको लिए क्या लिए सक्ते हैं जैसे स्ट्रस्थ और स्कॉर मानस वाई स्कॉर के मोड्रास को दि Uhr और यहां पर भी लिख देंगे फोर ओल एकसवाइव बिलॉंग यहां पर भी लिख देंगे फॉर और एकसवाइव बिलॉंग स्टू आर तो यह चारों कंदिशन सटेस्पाइब कर रहा है तो देरफोर दी इस यह यह सूदो मैट्रिक हो जाएगा सुडो मेट्रिक और किस में डिफाइंड हुआ है सुडो मेट्रिक और और में डिफाइंड हुआ है तो फर्स्ट पार्ट तो प्रूफ हो गया अब सिकेंड पार्ट दिखाना है कि यह मेट्रिक नहीं है सुडो मेट्रिक तो है लेकिन मेट्रिक नहीं है तो जरा समझोगे एक्स कॉमा Y equal to अगर 0 मानते हैं तो बोग साइड इंप्लाइज एक्स एक्स इक्वाइड तो य बाकि तीन कंडिसन तो सेम है तो तीन कंडिसन तो सटिस्पाइब कर रहा है और सेकेड कंडिसन जो था सेकेड कंडिसन सिर्फ यह वला हम लोग को दिखाना पड़ेगा तो इसम function का भालू समय 0 आ रहा है अब यह देखना पड़ेगा कि दी ऑफ xy equal to 0 मानेंगे तो x equal to y आएगा या नहीं आएगा तो चलो चेक करते हैं मान लेते हैं कि दी ऑफ x comma y equal to zero implies d of xy का भालू है x square minus y square is equal to 0 x square minus y square को हम लोग लिख सकते हैं x plus y into x minus y is equal to 0 अब यहां पर ध्यान दिना मौड हम लोग हटा भी सकते हैं क्योंकि मौड का भालू कितना है 0 तो मौड हटा भी सकते हैं x plus y into x minus y equal to 0 हो जाएगा और यहां पर x equal to minus y हो जाएगा और यहां से x equal to क्या आएगा y आएगा तो यहां दो चीज़ आ गिया यहां दो चीज़ क्या रहा है implies x का जो value है वो plus और minus y हो गया जबकि क्या होना चाहिए single होना चाहिए सिर्फ x equal to y होना चाहिए अगर d function का value अगर 0 मानते हो सिर्फ x equal to y होना चाहिए x not x equal to minus y नहीं होना चाहिए दूसरा और condition नहीं आना चाहिए तो यहां दो चीज़ आ रहा है इसका मतलब यह मैट्रिक नहीं होगा क्योंकि यह condition से डिस्पाई नहीं कर रहा है एक example से देखो यहां पर हम लोग को मिल्ली देखना था कि d of x, y equal to 0 मानते है तो क्या होना चाहिए सिर्फ x equal to y होना चाहिए अगर कभी भी distance function का भालू 0 है तो वह दोनों निश्य दुरूप से equal होना चाहिए तभी distance function का भालू 0 होगा यहां पर चेक करते हैं हम लोग d of 1-1 यह दोनों यह दोनों का हम लोग distance function निकालते हैं तो यहां पर देखो कितना निकलेगा इसका distance function कैसे defined किया गया है d of x y equal to क्या है mod of x square मानस y square तो यहां पर d of 1-1 का वालू क्या होगा 1 square मानस मानस 1 का होल स्क्वार और इसका वालू कितना हो जाएगा 1 और यह मानस 1 का होल स्क्वार करने पर 1 आनि कि यह 0 आ रहा है तो देखो distance function का वालू 0 है लेकिन दोनों क्या equal है क्या बट यहां पर हम लोग देख रहे हैं कि 1 not equal to minus 1 तो distance function 0 है लेकिन यह दोनों number जो है वो equal नहीं है तो इसका मतलए क्या यह condition satisfy हो रहा है कि dxy equal to 0 implies x equal to y यह condition satisfy नहीं हो रहा है distance function 0 है लेकिन x और y दोनों equal नहीं है तो यहां पर यह condition satisfy नहीं हो रहा है तो therefore d is not a metric on r यह एक metric नहीं है metric on r तो इस example को देखो कि यह pseudo metric है यह pseudo metric हो गया क्योंकि यहां पर अगर x equal to y लेते हैं उसका distance function का 0 आ रहा है लेकिन distance function अगर 0 लेते हैं तो x equal to y हो यह जरूरी नहीं प्रतेक के लिए होना चाहिए for all xy कोई भी एगर xy लेते हैं जिसका distance function अगर 0 है तो वैसे के इसमें एकस और y निस्यत रूप से equal होना चाहिए प्रतेक के लिए मालो किसी के लिए होता है और किसी के लिए नहीं होता है जैसे देखो द्यान देना यहां पर अगर हम लोग 2 और 2 ले ले लेते हैं इक्वल टू जीरो यहां पर 22 का निस्यत रूप से 0 आएगा देखो 2 रूल मानस 2 रूल का वाहलो कितना आ रहा है जीरो आ तो इस केस में हो जा रहा है लेकिन इस केसमें नहीं हो रहा है यहां पर 1 और मानस वन का distance function 0 है लेकिन 1 और मानस 1 इक्वल नहीं आ रहा है तो परते एक case में होना चाहिए कोई भी अगर xy ऐसा मिल जाए जिसका distance function अगर 0 है तो उस समय x और y निस्यत्रूप से equal होना चाहिए सभी case में नहीं आ रहा है इसका मतल़ यह metric space नहीं है metric नहीं है लेकिन सुडोमेट्रिक है तो every pseudometric is not necessarily metric space अगर सुडोमेट्रिक है या सुडोमेट्रिक है तो जरूरी नहीं है कि वह metric हो लेकिन अगर कोई भी metric है तो निस्यत्रूप से वह क्या होगा सुडोमेट्रिक हो तो दिकत किसी को तो फ्रेंट्स इस वीडियो में बस यहीं तक metric space के तीन वीडियो में मैं metric का definition एक्जामपल सुडोमेट्रिक का definition एक्जामपल बता चुका हूं मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा distance of a point from a given set या फिर दिस्टेंस आफ टू सबसेट्स अफ मेट्रिक स्पेस डायमेटर आफ सबसेट्स अफ मेट्रिक स्पेस और फिर bounded and unbounded metric species के बारे में तो आप नेक्स्ट वीडियो को जरूर देखिएगा ये वीडियो आपको यदि पसंद आ रहा है तो अपने फ्रेंड्स के साथ जरूर सेयर कीजिएगा लाइक कीजिएगा और कमेंट करके बताइए कि ये वीडियो आपको कैसा लगा तो चलिए मिलते ह हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टपिक के साथ इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बद्यन्यवाद थैंक्यू